Hello and welcome to Easy Learning Smart Learning. C plus plus के इस लेक्चर में आज हम static कीवर्ड का यूज़ सीखने वाले हैं। Static member फंक्शंस होते हैं, स्टैटिक मेंबर्स होते हैं। अब static का इस्तेमाल क्या है ये हम Programming के थ्रू बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे। सबसे पहले एक प्रोग्राम देखते हैं जिसमें मैंने एक काउंटर नाम का फंक्शन बनाया। इसमें एक सिंपल सा वेरिएबल लिया काउंट इक्वल टू ज़ीरो, इसकी वैल्यू आप देख सकते हैं ज़ीरो, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, काउंट प्लस प्लस कर दिया हूँ। फिर मैं मेन फंक्शन में आके एक लूप लगा रहा हूँ जिसे फाइव टाइम्स मैंने रन किया है, ज़ीरो टू लेस देन फाइव। तो ये ज़ीरो वन टू थ्री फोर तक ये लूप चलने वाला है। इसके अंदर में मैं क्या कर रहा हूँ, फंक्शन को सिंपली जो मैंने यहाँ पे डिक्लेयर किया है उसे मैं कॉल कर रहा हूँ। ये वेरिएबल जो है इंटीजर है, इसकी वैल्यू ज़ीरो है। इस प्रोग्राम को मैं कंपाइल कर रहा हूँ और यहाँ पे एग्जीक्यूट करने के यहाँ पे कंपाइल एंड रन कर रहा हूँ। देखिए अब यहाँ पे आप आउटपुट जो है देख सकते हैं, कंटिन्यूसली यहाँ पे ज़ीरोस प्रिंट हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि एवरी टाइम जब फंक्शन कॉल होता है यहाँ पे तो काउंट की जो वैल्यू है, करंट वैल्यू, वो ज़ीरो है। काउंट प्लस प्लस हम करते हैं, बट जो काउंट प्लस प्लस करने से भी हमारी जो इंक्रीमेंटेड वैल्यू है वो प्रिंट नहीं हो रही है। अब आप यहाँ पे चाहे ज़ीरो लें या फाइव लें या जो भी लें, ये वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। ये इस प्रोग्राम का मतलब है। अब आपको एक थोड़ा सा जादू जैसा लगेगा कि यहाँ पे मैं लिख दिया static. static कीवर्ड करता क्या है, आप किसी भी फंक्शन में मेंबर फंक्शन हो क्लास का, या मेंबर फंक्शन के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये एक सिंपल हमारा यूज़र डिफाइंड फंक्शन है काउंटर। जब आप इसे किसी भी फंक्शन में डिक्लेयर करते हैं तो फंक्शन में डिक्लेयर करने से होता क्या है, ये अपनी वैल्यू को इस तरीके से होल्ड कर लेता है कि जब जब इसकी वैल्यू अभी ज़ीरो है तो नेक्स्ट जब आप इसके कॉल करेंगे तो हमने इसे क्या कर दिया, काउंट प्लस प्लस कर दिया, तो इसकी वैल्यू वन ही रहेगी। फिर जब ये वापस कॉल में आएगा तो इसकी वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट होके टू हो जाएगी, फिर थ्री हो जाएगी, फिर इस तरीके से इंक्रीमेंट होते जाएगा। तो अब मैं इसे आपके सामने फिर से static लिखने के बाद सिर्फ static मैंने इसमें लिख दिया है। अब मैं इसे फिर से कंपाइल एंड रन कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे तो पहली बार में ज़ीरो, दूसरी बार में वन और इस तरीके से आगे ये प्रिंटिंग कर रहा है। तो ये वजह क्या है आखिर, तो इसे आप डेफिनेशन से इसकी समझ लीजिए। देखिए static variables when used inside a function, जब किसी फंक्शन के अंतर्गत आप static variable को यूज़ करते हैं, आर इनिशियलाइज्ड ओनली वंस, इसमें इनिशियलाइजेशन केवल एक ही बार होता है। And they hold their value even though function calls, और ये अपनी वैल्यू को होल्ड करके रखते हैं। आप जो भी वैल्यू एक बार चेंज कर दी इसकी, अपनी वैल्यू को होल्ड कर लेगा, और होल्ड करने के बाद जब जब आप फंक्शन को कॉल करेंगे वो वैल्यू जो पिछली वैल्यू है उस पर काम करेगा। जैसे ज़ीरो थी, हम आपने वन कर दी फंक्शन के अंदर में तो ये वन ही रहेगा। फिर नेक्स्ट जब आप कॉल करेंगे तो वन थी, अब टू हो गई, फिर टू से थ्री फोर, इस तरीके से आगे बढ़ता है। तो ये होता है static variable. आइए अब देखते हैं कि इसी static कीवर्ड का यूज़ हम क्लास और ऑब्जेक्ट में कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक दूसरा प्रोग्राम बनाया है क्लास और ऑब्जेक्ट का यूज़ कर सके। यहाँ पे हमने क्लास ली है ए बी सी, जिसमें क्लास का एक मेंबर वेरिएबल है इंटीजर ए। इसमें हमने पब्लिक फंक्शन डिफाइन करके रखा है ए बी सी नाम का। तो ये एक तरीके से कंस्ट्रक्टर बन गया क्योंकि हमने क्लास का नाम दे दिया।
इस कंस्ट्रक्टर के अंदर में हमने एक वेरिएबल लिया है आई इक्वल टू ज़ीरो और इसमें सिंपली एक मैसेज हम प्रिंट करा रहे हैं। जैसे ही हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे ये जो कंस्ट्रक्टर है ये इन्वोक हो जाएगा। तो ये सी आउट है, हमने लाइन चेंज की और कंस्ट्रक्टर को प्रिंट करा दिया। तो ये कंस्ट्रक्टर बताएगा कि हम भाई इनिशियलाइज हो गए और प्रिंट हो गया। उसके तुरंत बाद हमने क्या किया है, डिस्ट्रक्टर को एक डिक्लेयर किया है, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट साइन लगा के डिस्ट्रक्टर बनाया और इसके अंदर में हमने लिख दिया डिस्ट्रक्टर। तो ये कब इन्वोक होगा, जब आप इसका एक आ, जैसे ही आप एक क्लास का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे। ओके, आगे हम क्लास के बाद में एक पर्टिकुलरली फंक्शन यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हैं। ये फंक्शन जो है सेपरेट है, मेन फंक्शन के पहले है, क्लास के बाद में है। इसका नाम है एफ। इसमें हमने एक static एबीसी का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर किया है। तो अब ये static कीवर्ड का यूज़ करके आप एबीसी क्लास का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे तो इससे होगा क्या, यही हमको समझना है इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में। तो मेन फंक्शन में हम x is equal to zero दे देते हैं। अगर x की वैल्यू ज़ीरो है तो फंक्शन कॉल होगा। तो देखिए यहाँ पे x क्या है, एक वेरिएबल है और x को हमने कहीं पे भी डिक्लेयर, अच्छा यहीं पे हमने डिक्लेयर किया है, इसको इनिशियलाइज किया है। तो ये कंडीशन जो है ट्रू है, फंक्शन जो है कॉल हो जाएगा। तो जैसे ही कॉल होगा तो यहाँ पे प्रिंट होगा एंड। अब देखिए आप पूरे प्रोग्राम में देख लीजिए, हमने कहीं पे भी इस जो क्लास है आपकी ए बी सी, इसको हमने कहीं पे भी कॉल नहीं किया है। तो इस फंक्शन का इस इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का आउटपुट एक तरीके से ये आना चाहिए, इसमें सिर्फ एंड आना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होगा नहीं। static किसी आप पर्टिकुलर क्लास का ऑब्जेक्ट बना देते हैं तो वो क्या होता है, ऑटोमेटिकली इन्वोक होने का काम करता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, static कीवर्ड का यूज़ करते हैं। तो अब होगा ये इस प्रोग्राम में कि जैसे ही इसका हमने ऑब्जेक्ट डिक्लेयर कर दिया है तो सबसे पहले ये जो कंस्ट्रक्टर है वो इन्वोक होगा। इन्वोक होने के बाद डिस्ट्रॉय होने के पहले फंक्शन को कॉल किया जा रहा है तो यहाँ पे एंड प्रिंट होगा, और एंड प्रिंट होने के बाद में कंस्ट्रक्टर जो मतलब आपकी जो क्लास का ऑब्जेक्ट है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे डिस्ट्रक्टर को कॉल करेंगे। तो आप ये कंपाइलेशन देखिए इसका और रन देखिए इसका। ये हमने कंपाइल किया, रन किया, सबसे पहले कंस्ट्रक्टर इन्वोक हुआ, फिर एंड स्टेटमेंट जैसे फंक्शन कॉल होता है वो हुआ, फिर डिस्ट्रक्टर हुआ। एक सवाल आपके मन में ये आ रहा होगा कि भाई डिस्ट्रक्टर जब हमने कॉल किया है तो वो डिस्ट्रक्टर कॉल क्यों नहीं हुआ, why was that destructor not called upon the end of the scope of if condition. तो इसकी वजह यह है क्योंकि देखिए भाई जैसे ही हम किसी ऑब्जेक्ट के रेफरेंस को कॉल करते हैं तो डिस्ट्रक्टर उसमें है तो डिस्ट्रक्टर तो कर देगा वो, लेकिन ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि जब आपका ऑब्जेक्ट static होता है, static का मतलब ये होता है कि स्थायी हो जाना किसी चीज़ का, तो जहाँ तक स्कोप है आपके प्रोग्राम का वहाँ तक ये काम करेगा ही करेगा। और जहाँ पे फंक्शन आपका एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब जिस ऑब्जेक्ट, जिस मेन प्रोग्राम के अंदर में आपका ऑब्जेक्ट एग्जिस्ट कर रहा है वहाँ पे काम करेगा ही करेगा। तो इसलिए डिस्ट्रक्टर जो है यहाँ पे आपका बाद में कॉल हो रहा है, उसके बाद में ही आपका मेन फंक्शन जो है वो कॉल हो रहा है। तो उम्मीद है आपको ये static कीवर्ड का दो जो एग्जाम्पल है, पहला ये कि आप static member function को कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, दूसरा उसी static member का क्लास और ऑब्जेक्ट में कैसे इस्तेमाल करें, ये आपने समझा।
तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट ये जो टॉपिक है ये है Static Data Member का। तो ध्यान से टॉपिक्स को समझ लीजिए। सबसे पहले हमने समझा static variable, फिर क्लास और ऑब्जेक्ट में static कीवर्ड का इस्तेमाल, और तीसरा हम देख रहे हैं कि staticmember कैसे बनाया जाता है किसी क्लास में। तो ये क्लास है हमारी एक्स, जिसमें पब्लिक नाम का एक हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया है जो है इंटीजर आई। तो यहाँ पे आई जो है वो क्लास का मेंबर है, आप देख सकते हैं, जिसको डायरेक्टली आप आ, उस पर्टिकुलर क्लास में तो एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन मेन फंक्शन में तो किसी भी क्लास के मेंबर वेरिएबल को अपन एक्सेस नहीं कर सकते। तो इस प्रोग्राम में इस बात को बोलना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ऐसा इसका ठीक थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। ओके, अब हम यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बनाए हैं जिसमें हमने कुछ भी नहीं किया है, जस्ट एक डिफ़ॉल्ट मतलब कंस्ट्रक्टर बना के हमने छोड़ दिया है। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है इंट एक्स, एक्स क्या है हमारी क्लास का नाम है, जिसमें हम स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हुए आई वेरिएबल को एक्सेस कर रहे हैं और इसकी वैल्यू को दे दे रहे हैं वन। ओके, यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब हम मेन फंक्शन के अंदर में देखिए एक्स का सिर्फ एक ऑब्जेक्ट डिक्लेयर कर रहे हैं और उसी ऑब्जेक्ट के द्वारा हम क्या कर रहे हैं, आई को एक्सेस कर रहे हैं। तो इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा आप एक बार गैस करके देखिए। देखिए मैं आपको दिखाने से पहले आपको थोड़ा सा सोचने का मौका दे रहा हूँ कि आप इस प्रोग्राम का आउटपुट सोच के देखिए कि क्या आएगा। देखिए तो इसका जो आउटपुट है वो कितना आएगा, वन आएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे इसको इनिशियलाइज़ किया है आउटसाइड ऑफ द क्लास और outside of the main function. आप खुद ही देख लीजिए ये आई की जो वैल्यू है वो प्रिंट हो गई है। इसका मतलब ये है कि आप क्लास के बाहर में भी जाके आई की वैल्यू को इनिशियलाइज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और अरिथमेटिक ऑपरेशंस अगर आपको परफॉर्म करना है तो भी आप staticmember function का इस्तेमाल इस तरीके से कर सकेंगे। तो आप यहाँ पे जो भी वैल्यू दें, चाहे वन दें या फिफ्टीन दें, जो भी आप इनिशियल वैल्यू देंगे इसकी, वही वैल्यू जाके यहाँ पे प्रिंट होनी है। इसे एक बार रन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो वैल्यू आपने दिया है वही वैल्यू प्रिंट कर रहा है ये। और आप इसे एक्सेस कैसे कर रहे हैं, O B J dot I लिख के आप डायरेक्टली उसको एक्सेस करते हैं। तो जो भी आई की वैल्यू है उसे प्रिंट कर दे रहा है कंस्ट्रक्टर की और staticmember की सहायता से। तो उम्मीद है लेक्चर आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो कृपया लाइक बटन दबाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को। कोई डाउट हो तो कृपया कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं। Thank you very much. अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.